Welcome to my YouTube channel. चल, चलो स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 11.1 से question number 6। See what is written in the given figure, what value of the x will make A O B a straight line. This is a A goes to O then B. तो ये कौन सी स्ट्रेट लाइन बन रही है? ए ओ बी। इन्होंने पूछा है what is the value of x, x की क्या वैल्यू पुट करें कि ये एक स्ट्रेट लाइन बन जाए जिनका सम हो 180 डिग्री। 180 डिग्री क्यों है? क्योंकि ये जो दोनों Angles हैं वो एक लाइन पे लाई कर रहे हैं और एक लाइन पे जो भी, अ, Angles लाई करते हैं उनका सम होता है 180 डिग्री और ये आपस में क्या है? Linear pair. सो हम क्या लिखेंगे, इन दोनों का सम इज इक्वल टू होगा 180 डिग्री के। तो कैसे लिखेंगे, three x plus x degree plus two x minus thirty three degree. पहले ये वैल्यू लिख दी three x plus, uh, eight degree plus two x minus thirty three degree, ये किसके इज इक्वल टू है? 180 डिग्री। ठीक है, फिर जो लाइक टर्म्स होती है उनको ऐड कर लेते हैं। लाइक टर्म्स कौन सी होती है? जो एक जैसी होती हैं। लाइक देखो इसमें 3 है, एक नंबर है, उसके साथ एक वेरिएबल है। वेरिएबल होता है जिसकी वैल्यू रखकर हम चेंज कर सकते हैं, राइट। सो ये भी एक्स वाला है, this is also having x. इन दोनों को हम ऐड कर लेंगे तो क्या बन गया, फाइव एक्स। ठीक है, अभी this is a 8 degree constant number है और माइनस थर्टी थ्री डिग्री। तो आपने इंटीजर्स में पढ़ा होगा कि, अ, जब हम minus thirty three and eight है उसको जब हम कैलकुलेट करते हैं ना तो डिफरेंस निकाल लेते हैं, क्योंकि इतने नंबर तो 33 तो माइनस के हैं और प्लस के हैं 8, तो डिफरेंस कितना आया बताओ, 25 डिग्री का है ना। सो क्या आया, 33 minus eight is equal to minus twenty five degree. Minus क्यों आया? क्योंकि जो बड़ा नंबर था वो किस, आ, साइन का था, माइनस का, इज इक्वल टू 180 डिग्री। अब हमें x की वैल्यू फाइंड करनी है तो हम क्या करेंगे कि x वाले को तो लेफ्ट हैंड साइड छोड़ देंगे, कांस्टेंट वाले को राइट तरफ ट्रांसपोज कर देंगे। तो फाइव एक्स रहा अपनी प्लेस पे, 180 डिग्री ये राइट हैंड साइड जाएगा तो 25 किस में हो जाएगा, पॉजिटिव। ठीक है, सो हम क्या करेंगे, five x is equal to one eighty में ट्वेंटी फाइव ऐड किया तो five, eight plus two ten, that is a two zero five. अब हम x की वैल्यू फाइंड करेंगे, 205 अपॉन, इधर मल्टीपल में है तो राइट साइड जाके क्या हो जाएगा, डिवीजन में, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फोर ज़ा twenty and one is equal to forty one degree. तो ये क्या आ गया हमारे पास, 41 डिग्री आ गई x की वैल्यू। ठीक है, सो यही तो हमसे पूछा था, in the given figure what value of x make A O B a straight line. It means जब हम यहाँ पे x की वैल्यू पुट करेंगे 41 तो सम आ जाएगा 180 degree. Okay students, so this is all about the question number 6। For next video we will meet in next.